नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम बात करेंगे कि Slab casting करते समय हमें कौन सी कौन सी चीज़ें याद रखनी है, क्या क्या इंपॉर्टेंट रहता है वहाँ पे Slab casting करने से पहले। सभी जो पूरा डिटेल है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। हम डायरेक्टली चलते इस साइट पे दोस्तों और वहाँ पे हम पूरी जानकारी ले लेते हैं। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो काम चल रहा है वो है कंक्रीटिंग का, यानी स्लैब का जो कास्टिंग जो है वो मैं यहाँ पे कर रहे हैं। तो Slab casting करने से पहले सबसे पहले हम क्या करते हैं, वहाँ पे रेनफोर्समेंट कर लेते हैं और पूरा जो रेनफोर्समेंट है वो आपको आरसीसी डिज़ाइन के हिसाब से करना है। जो भी आरसीसी डिज़ाइनर या इंजीनियर जो भी वहाँ पे डिज़ाइन देते हैं उसी हिसाब से हमें वहाँ पे स्टील का जो काम है वो करके लेना है। वो काम करने के बाद दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है दोस्तों वो है यहाँ पे हम जो भी सीमेंट, सैंड और एग्रीगेट का जो भी मटेरियल यूज़ करने वाले हैं, जो भी प्रोपोर्शन है उसी हिसाब से हमें वहाँ पे जो भी इंजीनियर प्रोपोर्शन देंगे या कोई भी आपका आरसीसी डिज़ाइन वाले प्रोपोर्शन देंगे उसी हिसाब से आपको वहाँ पे मटेरियल वहाँ पे यूज़ करना है, सीमेंट का, सैंड का और एग्रीगेट का। यहाँ पे आपको गलती नहीं करनी है, जो वर्कर हैं वहाँ पे गलती कर देते हैं, उन्हें आपको वहाँ पे ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। उसके बाद हम तीसरा वाला जो पॉइंट है वो देखेंगे, वो है इलेक्ट्रिशियन के पाइप। जैसे कि आप यहाँ पे देखिएगा, इलेक्ट्रिशियन जो पाइप है वो आपको वहाँ पे इस तरह से स्लैब में डालने बहुत ही ज़रूरी है, जिससे क्या होगा कि आपका जो सभी जो पाइपिंग है वो कंसील हो जाएगा। हमारा जो वायरिंग है हमारे घर का अंदर का, वो वहाँ पे कंसील करने के लिए हमें वहाँ पे स्लैब में से पाइप डालने बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है टॉयलेट का संक। यहाँ पे देखिएगा जो हमारा फर्स्ट फ्लोर होने वाला है तो वहाँ पे हमें टॉयलेट के लिए संक देना बहुत ही ज़रूरी है, ताकि बाद में उसका हम आउटलेट के लिए यूज़ कर सकें। देखिएगा बाकी जो स्लैब है वो ऊपर है और जहाँ पे हमारा टॉयलेट है उसका जो स्लैब है वो नीचे डाउन में रहता है। तो कुछ इस तरह से जो बारीकी से जो चीज़ें हैं वो आपको ध्यान में रखनी बहुत ही ज़रूरी हो दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा, मैंने जैसे कि आपको बताया जो भी आरसीसी डिज़ाइन के हिसाब से हमारा जो सभी जो स्टील है वो आपको चेक करना है। बीम का होगा, स्लैब का होगा, वर्टिकल बार हो गए, उसके बाद वर्टिकल कॉलम का जो हमारा वर्टिकल बार है वो भी आपको चेक करने हैं, क्योंकि क्या है जब आप वहाँ पे फर्स्ट फ्लोर बनवाओगे तो उसका उस बार का जो ओवरलैप है वो भी होना चाहिए। ये बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, कॉलम का जो ओवरलैप है वो भी होना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद हमें क्या करना है, जो भी कवर ब्लॉक है वो चेक करने हैं। वहाँ पे देखिएगा ये जो है कवर ब्लॉक उसे बोलते हैं। इससे क्या होगा कि हमारा जो कंक्रीटिंग है वो अच्छी तरह से हो जाता है। नहीं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो बार है वो पूरा नीचे चिपक जाते हैं, जो भी हमारा शटरिंग है वहाँ पे। तो बाद में क्या होगा, स्लैब हम कास्टिंग करेंगे और कास्टिंग होने के बाद हम जब डिशटरिंग करेंगे स्लैब का, तो वहाँ पे क्या है कि नीचे से हमें वहाँ पे बार देखने को मिलते हैं।
तो इतना वहाँ पे काम ख़राब हो जाता है और उसी के साथ ही उस कंक्रीट का जो स्ट्रेंथ है वो भी वहाँ पे हमें कम मिलता है। ऐसी गलती आप अपने घर के काम में कभी मत कीजिए दोस्तों। ओके, उसके बाद दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है हमारा स्लैब का जो थिकनेस है वो कितना है आपको चेक करना है। स्लैब का जो थिकनेस है वो आपको चेक करना है, पाँच इंच या छः इंच है वो भी आपको पता करना है। आरसीसी डिज़ाइन में वहाँ पे दिया जाता है कि स्लैब का जो थिकनेस है वो हमें कितना रखना है, उसी हिसाब से वहाँ पे हमें स्लैब का जो थिकनेस है वो देना है। स्लैब का जो थिकनेस रहता है वो रेगुलरली होता है पाँच इंची या छः इंची। छः इंची से वहाँ पे आपको ज़्यादा भी नहीं देना है और पाँच इंची से यहाँ पे वहाँ पे कम भी नहीं देना है। आरसीसी डिज़ाइन जो होता है उसी हिसाब से हमें वहाँ पे काम करना बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद जो दूसरी चीज़ है वो है हमारा जो स्लैब में हुक हमें कहाँ कहाँ पे देने हैं। हुक यानी जो भी हम वहाँ पे नीचे उसका यूज़ होता है। यदि आपको अपने घर के अंदर से फ्लैन उसे वहाँ पे लटकाना होगा, उसके बाद कहीं पे झूला लटकाना होगा, तो वहाँ पे क्या है कि नीचे से हमें जब हम कास्टिंग करेंगे स्लैब तो हमें वहाँ पे हुक देना बहुत ही ज़रूरी है, जिसका फ़ायदा हमें बाद में हो सकता है। उसके बाद जो लास्ट वाला हमारा जो पॉइंट है वो है पॉलीथीन शीट के बारे में। पॉलीथीन जो शीट है वो हमें यहाँ पे इस तरह से डाल देना है। और पॉलीथीन शीट के बारे में आपको और जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल पे हमने एक वीडियो बनवाया हुआ है पॉलीथीन शीट के बारे में, वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा दोस्तों। ओके तो दोस्तों ये सभी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी बहुत ही ज़रूरी है जब भी आप अपने घर का Slab casting करते हो या कोई भी साइट पे आप वर्क करते हो। इन सभी चीज़ों के हिसाब से आप काम करोगे आपको बाद में वहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। क्योंकि क्या है कि इलेक्ट्रिशियन का काम वहाँ पे बच गया, उसके बाद कहाँ पे हुक डालने बच गए, कवर ब्लॉक डालने बच गई, तो आपका जो काम है वो बेहतर क्वालिटी का नहीं बनता है। वहाँ पे गलतियाँ इस तरह के करोगे आप तो आपका जो काम है वो लॉन्ग लाइफ वहाँ पे नहीं बनता है दोस्तों। ओके, तो चलिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।